आज हम व्यवसाय अध्ययन में अध्याय सत्रह स्कंद एवं सेबी लेसन पढ़ने जा रहे हैं। तो आज सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्कंद विनिमय का अर्थ। स्कंद विनिमय एक बाजार है जिसमें प्रतिभूतियों को प्रस्तुत एवं विक्रय की जाती है। ये विकसित पूंजी बाजार का एक आवश्यक अंग होती है। तो एक बार फिर से इसको हम देखते हैं। स्कंद विनिमय एक बाजार है और जिसमें प्रतिभूतियों को प्रस्तुत और विक्रय की जाती है। अब हम अगर इसकी परिभाषा प्रतिभूति प्रसंविदा अधिनियम के अनुसार पढ़ें तो इसकी परिभाषा दी गई है कि प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय के कार्य को नियमित तथा नियंत्रित करने में सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से व्यक्तिगत या सामूहिक तथा पंजीयन या अपंजीयन रूप में संगठित बाजार को स्कंद विनिमय कहा जाता है। तो बच्चों, इसमें एक चीज़ बताया गया है कि जो संगठित बाजार है उन्हीं को हम विनिमय कहते हैं। तो ये तो रही परिभाषा की बात, और पहले मैंने अर्थ भी बताया। अब हम अगर स्कंद विनिमय के लक्षण के बारे में पढ़ें, इसकी कुछ विशेषता है, जिसमें पहली विशेषता है प्रतिभूतियों का बाजार। जैसा कि पॉइंट से स्पष्ट है कि यह बाजार किस चीज़ का है, प्रतिभूतियों का बाजार है। तो स्टॉक एक्सचेंज में, निगमों में या सरकारी प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय का एक संगठित बाजार होता है, इसलिए हम इसे प्रतिभूतियों का बाजार कहते हैं। द्वितीयक बाजार, द्वितीयक बाजार यानी स्टॉक एक्सचेंज निर्गमित हो चुकी है तो प्रतिभूतियों का द्वितीयक बाजार होता है। ये दूसरा पॉइंट है। तीसरे पॉइंट की बात करें तो सदस्यों द्वारा क्रय विक्रय, इसमें जो भी सदस्य होते हैं वो प्रतिभूतियों का क्रय और विक्रय करते हैं। केवल अधिकृत ब्रोकर या सदस्य ही इसको कर सकते हैं, दूसरा कोई नहीं कर सकता है। इसके बाद संगठन, स्टॉक एक्सचेंज व्यक्तियों का एक संगठन होता है। इसमें व्यक्ति का संगठन होता है और स्टॉक एक्सचेंज के ही व्यक्तियों का संगठन है। मान्यता, स्टॉक एक्सचेंज के लिए केंद्र सरकार से मान्यता अवश्य होता है, यानी अगर मान्यता नहीं है तो हम स्टॉक एक्सचेंज नहीं खोल सकते हैं। अब इसकी कुछ विशेषता है नियम। स्टॉक एक्सचेंज का कार्यकरण सेबी और इसके बनाए गए नियमों के अंतर्गत होता है। जो भी इसके नियम बनाए गए हैं उसी के अंतर्गत होता है। फिर इसका विशेषता में स्थान है। स्टॉक एक्सचेंज हेतु एक नियत और एक विशिष्ट स्थान बनाए गए हैं, उसी स्थान पर स्टॉक एक्सचेंज हो सकते हैं और दूसरे जगह नहीं हो सकते। तो ये कुछ विशेषताएं हैं। इसी विशेषताओं के हम आगे अगर देखते हैं तो विशेषता के बाद अगर हम अगले प्रश्न की बात करें तो इसमें एक आता है स्कंद विनिमय के कार्य, यानी स्कंद विनिमय के कौन-कौन से कार्य हैं, कार्य महत्व। पहला कार्य की बात करें तो पहला कार्य है प्रतिभूतियों का बाजार प्रदान करना, ये पहला कार्य है। स्कंद विनिमय प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय का एक तैयार बाजार प्रदान करता है, मतलब एक बाजार बनाता है जिसमें स्कंद के बेचने या खरीदने का कार्य होता है। प्रतिभूतियों का मूल्य निर्धारण। स्कंद विनिमय में सूचीयन जो प्रतिभूतियां हैं उनका मूल्यांकन निरंतर होता रहता है। इसमें मूल्य का जो निश्चित है वो अनुमान लगाए जाते हैं। फिर आपका इसका कार्य है विनियोक्ताओं को सुरक्षा। स्कंद विनिमय स्पष्ट एवं स्थित नियमों के अंतर्गत, विस्तृत जो भी इसके बड़े नियम हैं उसके अंतर्गत चलाए जाते हैं। इस प्रकार ये प्रतिभूतियों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। प्रतिभूतियों के सुरक्षा प्रदान में इनका महत्व होता है। फिर अगला कार्य है पूंजी निर्माण। पूंजी का निर्माण। स्कंद विनिमय असंख्य लोगों को बचत करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। उन्हें ये बताते हैं कि आप किस तरह से पूंजी बचा सकते हैं, पैसे बचा सकते हैं और उसका विकास अपने जीवन में कर सकते हैं। फिर है आर्थिक विकास। स्कंद विनिमय के द्वारा व्यक्ति अपनी बचत को औद्योगिक कंपनियों में लगाने के लिए प्रोत्साहित होता है।
जो भी औद्योगिक कंपनियाँ हैं उसमें वो अपने बचत को लगा सकते हैं, इसके लिए वो बचा सकते हैं। धन का नियोजित वितरण, अगला इसका कार्य है धन का नियोजित वितरण। स्कंद विनिमय का एक और कार्य यह है कि उपलब्ध धन की विभिन्न इकाइयों और विभिन्न उद्योगों में नियोजित ढंग से किस तरह वितरण किया जाए, इसका भी ये कार्य करते हैं। तो ढंग का नियोजित वितरण का कार्य भी यही करता है। फिर अगला इसके कार्य हैं कंपनी के प्रबंध का नियमन। कंपनी का जो भी प्रबंध का कार्य है, किस तरह प्रबंध का कार्य करना है, ये नियमन का कार्य भी स्कंद विनिमय के माध्यम से होते हैं। तो कंपनी को अपनी प्रतिभूति के सूचयन में कुछ निर्दिष्ट औपचारिकताओं को पूरा करना भी अनिवार्य है। तो इस तरह से कंपनी के प्रबंध का नियमन सेबी वर्गी के माध्यम से होता है। तो आपने देखा कि प्रबंध के कुछ कार्य हैं, इनको अगर मैं आपको फिर से बता दूं, पहले हम इसकी विशेषता को अगर हम आपको बता दें तो इसकी विशेषता है प्रतिभूतियों का बाजार है, दूसरा है द्वितीयक बाजार है। एक चीज़ मैं बता दूं, पॉइंट को आपको अच्छे से लर्न करना है, याद करना है, क्योंकि पॉइंट पे ही सब कुछ निर्भर करता है। फिर सदस्यों द्वारा क्रय विक्रय है, फिर संगठन का कार्य है, फिर मान्यता है, फिर नियम है और स्थान है। तो ये आपके कुछ विशेषताएं हैं जो मैंने इसके बारे में आपको पहले भी बताया है। और विशेषता के बाद इसके कुछ कार्य भी हैं जिनके पॉइंट को मैं आपको फिर से बता दूं। पहला है प्रतिभूतियों का बाजार प्रदान करना, दूसरा है प्रतिभूतियों का मूल्य निर्धारण, और तीसरा है विनियोक्ताओं को सुरक्षा देना, चौथा है पूंजी का निर्माण करना, और फिर आपका है पांचवा है आर्थिक विकास, और छठवां है धन का नियोजित वितरण, जितना हो सके धन का सही उपयोग करना, और इसके सातवां पॉइंट है कंपनी के प्रबंध का नियमन, यानी कंपनी के प्रबंध की व्यवस्था करना, उसके नियमन करना। इसके बाद हम पढ़ेंगे स्कंद विनिमय द्वारा कौन-कौन सी सेवाएं दी जाती हैं।
उसके बारे में हम जानेंगे। तो स्कंद विनिमय में जो सेवाएँ दी जाती है वो तीन वर्गों को दिए जाते हैं। पहला है समाज को प्रदान की जाने वाली सेवाएँ, दूसरा है विनियोक्ताओं को दी जाने वाली सेवाएँ और तीसरा है कंपनियों को दी जाने वाली सेवाएँ। तो इन जो भी सेवाएँ दी जाती है जो तीन प्रकार के हैं, इसको हम विस्तृत से यानी कि बड़े पैमाने पर हम आपको बताएंगे। इससे पहले मैं आपको कुछ प्रश्न दे रहा हूँ, होमवर्क है जिसका उत्तर आपको लिखना है। पहला है स्कंद विनिमय के लक्षण लिखिए। दूसरा है स्कंद विनिमय के कार्य समझाइए और तीसरा है इस स्कंद विनिमय द्वारा दी जाने वाली सेवाएं कौन-कौन से, उसके बारे में लिखना है। तो ये तीन प्रश्न आपको है। तो अब हम आपको स्कंद विनिमय द्वारा जो दी जाने वाली सेवाएं हैं उसमें सबसे पहला पॉइंट है समाज को प्रदान की जाने वाली सेवाएं। तो समाज को प्रदान की जाने वाली सेवाएं में हम सबसे पहला सेवा है समाज को प्रदान की जाने वाली सेवाएं यानी service rendered to the community. Stock exchange समाज और राष्ट्र को अनेक महत्वपूर्ण सेवा प्रदान करता है, जिनमें प्रमुख हैं। पहला है आर्थिक विकास हेतु वित्त। तो स्टॉक एक्सचेंज देश के आर्थिक विकास के लिए पूंजी की व्यवस्था करने का सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। ये बचत को प्रोत्साहित करता है और उसके उत्पादक क्षेत्र को भी प्रभावित करने में मदद करता है। तो ये तो पहला है। दूसरा है इसके जो सहायता करने में वो है औद्योगिकरण में सहायता। औद्योगिकरण में सहायता में आपको तो मालूम है देश में तीव्र औद्योगिकरण हो रहे हैं, विशेषकर जो विकासशील देश में जहाँ पर औद्योगिक वित्त की कमी है उसके लिए पर्याप्त व्यवस्था करके स्टॉक एक्सचेंज अमूल्य सेवा प्रदान करता है। तो औद्योगिकरण में सहायता का कार्य करने का कार्य करते हैं। तीसरा जो है वो है पूंजी का नियोजित वितरण, यानी स्टॉक एक्सचेंज का कार्य है कि उपलब्ध पूंजी को अनुपातक से उत्पादक, अकुशल से कुशल, गैर आर्थिक से आर्थिक उद्योग की ओर आकर्षित करने में मदद करते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि पूंजी का कुशलतम उपयोग संभव बनाता है। इसके बाद इसके और भी कार्य हैं। इस कार्य की बात करें तो अगला है पूंजी निर्माण को प्रोत्साहन।
ये लोगों से बचत करने, जैसे उद्योगों में विनियोग करने, जोखिम उठाने की प्रवृत्ति को बढ़ाता है। इसके अतिरिक्त व्यक्तिगत और संस्थागत बचतों को भी उत्पादक क्षेत्रों में विनियोग करने के लिए प्रोत्साहित करता है। इस प्रकार से पूंजी निर्माण प्रक्रिया में स्टॉक एक्सचेंज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। फिर सरकार को वित्त प्राप्त करने में भी सुविधा है। सरकारें अपने विकास कार्य के लिए वित्त प्राप्त करने के लिए जनता से ऋण पत्र और बांड जारी करती है और स्टॉक एक्सचेंज उनके विक्रय में सहायता करता है। इस तरह से कुशल संस्थाओं की मदद, जो कुशल संस्थाएँ हैं उनका भी ये मदद करते हैं। स्टॉक एक्सचेंज के माध्यम से कुशल तथा गैर कुशल संस्थाओं में भेद करना आसान हो जाता है। कुशल संस्थाओं की प्रतिभूतियों को मूल्य बढ़ता है, अतः लोग उसी ओर अधिक आकर्षित होते हैं जहां उन्हें प्रोत्साहित मिलती है। तो इस तरह से ये समाज को जो लाभ हैं, कुछ पॉइंट मैंने बताया, जैसे पूंजी निर्माण में प्रोत्साहन, सरकार को वित्त प्राप्त करने में सुविधा, कुशल संस्थाओं की मदद, और इससे पहले वाले पॉइंट में मैंने बताया आर्थिक विकास हेतु वित्त, औद्योगिकरण में सहायता, पूंजी का न्यायोचित वितरण। इस तरह से ये समाज के लिए सेवाएं प्रदान करती है। अब दूसरी सेवाएं प्रदान करती है वो क्या है? विनियोक्ताओं को दी जाने वाली सेवा, सर्विस रिरेंडर टू इन्वेस्टर्स, यानी स्टॉक एक्सचेंज विनियोक्ताओं को भी सेवाएं प्रदान करती हैं। उन सेवाओं को हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। सबसे पहली सेवा प्रदान करती है वो है बाजार की सुविधा। स्टॉक एक्सचेंज प्रतिभूतियों के लेन देन के लिए विनियोक्ताओं को बाजार की सुविधा प्रदान करते हैं, जिसके माध्यम से वो अपने प्रतिभूतियों को आसानी से खरीद सकते हैं या बेच सकते हैं। तो पहली तो बाजार सुविधा है, दूसरी है तरलता। तरलता का मतलब होता है आवश्यकता अनुसार उसमें परिवर्तन। तो स्टॉक एक्सचेंज जिनके पास बचत है।
उन्हें विनियोजन की सुविधा प्रदान करता है, यानी उसे बदल सकते हैं आपस में, क्योंकि वह प्रतिभूतियों को तरलता प्रदान करता है। इसके अतिरिक्त विनियोक्ताओं को अपनी प्रतिभूतियों के आधार पर अधिक साख भी प्राप्त हो जाती है, क्योंकि उनकी तरलता बढ़ जाती है। इसके बाद विनियोग की सुरक्षा। विनियोग यानी जो भी हम पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं उसको सुरक्षा प्राप्त होता है। तो विनियोजक सुसंगठित स्टॉक एक्सचेंज के माध्यम से विनियोग करके उसकी सुरक्षा के प्रति आश्वस्त हो जाते हैं कि मतलब हमने जहां पैसा लगाया है वो हमारा सुरक्षित है, उसमें किसी प्रकार का कोई खतरा नहीं है, कोई जोखिम नहीं है। फिर है मूल्य परिवर्तन की जानकारी। ये विनियोक्ताओं को सूचनीय प्रतिभूतियों के मूल्य की जानकारी हमेशा देते रहते हैं, जिससे कि उन कंपनियों की प्रगति की जानकारी उन्हें परोक्ष रूप में यानी डायरेक्ट रूप में उन्हें प्राप्त होती रहती है। इसके बाद आता है जोखिम को न्यूनतम करना, जोखिम को कम करना। तो स्टॉक एक्सचेंज विनियोक्ताओं को निरंतर बाजार प्रदान करके, प्रतिभूतियों को विनिमय साध्यता प्रदान करके, उनका उचित मूल्यांकन करके और तरलता प्रदान करके जोखिम को कम से कम करती है। तो ये जो था, ये आपको विनियोक्ताओं को दी जाने वाली सेवाएं हैं। इनको हम एक बार फिर से आपको बता दें। पहला है बाजार की सुविधा, दूसरा तरलता, तीसरा विनियोग की सुरक्षा, चौथा है मूल्य परिवर्तन की जानकारी, पांचवा है जोखिम को न्यूनतम करना। इस तरह से ये पांच सेवाएं प्रदान करती है। अब हम जो तीसरा है वो कंपनी को दी जाने वाली सेवाएं। तो कंपनी को कौन-कौन सी सेवाएं दी जाती है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। Service rendered to the company. Stock exchange कंपनियों को जो सेवाएं देती है उसे हम कुछ इस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, जिसमें पहला है बाजार का विस्तार। बाजार के विस्तार यानी स्टॉक एक्सचेंज कंपनियों की प्रतिभूतियों का बाजार बढ़ाता है, विस्तृत करता है। इसमें उन्हें कार्य संचालन में भी सुविधा हो जाती है।
कार्य संचालन करने में उन्हें बहुत आसानी होती है, किसी प्रकार की कोई दिक्कतें नहीं होती है। इसके बाद दूसरा जो है इसमें साख में वृद्धि। स्टॉक एक्सचेंज के माध्यम से कंपनियों की प्रतिभूतियों के लेन देन से उनकी साख यानी उनकी ख्याति बढ़ती है। भाई जब कंपनियां अपने प्रतिभूतियों का लेन देन जितना ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं, उनका बाज़ार में उतना ही ख्याति बढ़ता जाता है। इस तरह से उनका साख में वृद्धि होती है। फिर पूंजी प्राप्त होने में सुविधा। पूंजी प्राप्त होने में सुविधा से मतलब है कि अपनी प्रतिभूतियों को सूचीकृत करने के बाद कंपनी को ऋण पत्र या अंशों के माध्यम से पूंजी प्राप्त करना आसान हो जाता है। बहुत आसानी से वो पूंजी प्राप्त कर सकते हैं जब उनकी साख में वृद्धि हो जाती है तब। तो पूंजी प्राप्त होने में सुविधा के बाद अगला है मूल्य में परिवर्तन कम। सुसंगठित स्टॉक एक्सचेंज में प्रतिभूतियों के मूल्य में उतार चढ़ाव कम होने लगता है। जैसे क्या होता है कि अगर स्टॉक एक्सचेंज के माध्यम से प्रतिभूतियों के मूल्य में जैसे बढ़ता घटता है तो लोगों में विश्वास कम हो जाता है, और अगर उतार चढ़ाव कम से कम हो जाए तो लोगों में ज़्यादा से ज़्यादा विश्वास जागृत होती है। इसके बाद मूल्य में वृद्धि। मूल्य में वृद्धि में प्रायः स्टॉक एक्सचेंज में सूचीकृत प्रतिभूतियों का मूल्य गैर सूचीकृत प्रतिभूतियों की तुलना में ज़्यादा होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो भी सूची में प्रतिभूतियों का मूल्य है और जो सूची में प्रतिभूतियों का मूल्य नहीं है, उसकी तुलना में सूचीकृत प्रतिभूतियों का मूल्य गैर सूचीकृत प्रतिभूतियों के मूल्य से ज़्यादा होता है, जिसका लाभ कंपनी को मिलता है। और इसके अगला जो सेवा की बात करें तो वह है मध्यस्थ। मध्यस्थ यानी स्टॉक एक्सचेंज कंपनी और विनियोक्ताओं के मध्य मध्यस्थ का कार्य करता है। तो इस प्रकार कंपनी को ये अपनी अमूल्य सेवा प्रदान करता है। तो ये जो है कंपनी को दी जाने वाली सेवाएं हैं। इसको हम अगर फिर से एक बार हम आपको याद के लिए समझा दें कि कंपनी को दी जाने वाली सेवाएं में सबसे पहला पॉइंट है बाजार का विस्तार।
और दूसरा पॉइंट है साख में वृद्धि। दूसरा क्या पॉइंट है? साख में वृद्धि। और तीसरा है पूंजी प्राप्त होने में सुविधा। पूंजी प्राप्त होने में सुविधा का मतलब है कि ये समझ ही गए हो कि इससे आसानी से पूंजी प्राप्त की जा सकती है। फिर है मूल्यों में परिवर्तन कम, यानी उतार चढ़ाव कम होता है, जिससे मूल्यों में परिवर्तन की संभावना कम से कम रहती है। फिर आपका है मूल्यों में वृद्धि। मूल्यों में वृद्धि यानी मैंने पहले भी बताया कि प्रायः स्टॉक एक्सचेंज में जो सूचित प्रतिभूतियाँ होती है उसकी तुलना में गैर सूचित प्रतिभूतियों की तुलना से अधिक होती है। और आपका ये छठवां है मध्यस्थ, यानी स्टॉक एक्सचेंज कंपनी और विनियोक्ताओं के बीच में मध्यस्थ का कार्य करती है। तो ये मैंने कुछ आपको आज बताया कि विनियोक्ताओं को दी जाने वाली सेवाएँ और कंपनियों को दी जाने वाली सेवाएँ और आपका समाज को दी जाने वाली सेवाएँ, ये प्रत्येक पॉइंट को आपको अच्छे से अच्छे रीड करना है, इसको अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि कभी-कभी प्रश्न इस पॉइंट के अंदर से पूछे जाते हैं। जैसे अगर प्रश्न में ये पूछ सकता है कि समाज को प्रदान की जाने वाली सेवाएँ में आर्थिक विकास हेतु वित्त जो है उसके पॉइंट को, यानी उस पॉइंट को आप समझाइए। तब उस हाल में आपको अगर प्रत्येक पॉइंट अच्छे से नहीं तैयारी है तो आप उसको नहीं समझा सकते हैं। तो इसीलिए मैंने आपको एक एक पॉइंट के डिटेल आपको जानकारी दी है। तो आज हमने क्या-क्या पढ़ा? सबसे पहले हमने पढ़ा कि स्कंद विनिमय का अर्थ। एक बार मैं फिर से आपको स्कंद विनिमय के अर्थ के बारे में समझा दूं, क्योंकि पहले भी बताया था, शायद आप भूल गए हों। तो स्कंद विनिमय एक बाजार है और जिसमें प्रतिभूतियों को प्रस्तुत करने और बेचने का कार्य की जाती है और ये विकसित पूंजी बाजार का एक आवश्यक अंग है। तो देखिए, परीक्षा में सिर्फ अगर परिभाषा लिखने के लिए आता है तब तो आप, जैसा कि मैंने आपको लिखाया है, जनरली परिभाषा लिख देंगे यार। लेकिन अगर एग्जाम में आता है कि आपको स्कंद विनिमय की परिभाषा प्रतिभूति प्रसंविदा अधिनियम के अनुसार लिखना है, तब तो आपको जो मैं ये परिभाषा लिखा हूँ उसी को लिखना होगा। जैसे मैंने यहाँ बताया कि प्रतिभूति प्रसंविदा अधिनियम के अनुसार प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय के कार्य को नियमित तथा नियंत्रित करने में सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से व्यक्तिगत या सामूहिक तथा पंजीयन या अपंजीयन रूप से संगठित बाजार को स्कंध विनिमय कहा जाता है। तो ये आप ध्यान देंगे कि इसमें जो जो मुख्य बातें बताई गई है उसको अच्छे से ध्यान में रख के ही आप इस परिभाषा को लिख सकते हैं। एक बार फिर से देखिए, यहाँ पर मेन पॉइंट क्या बता रहा है, प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय के कार्य को नियमित और नियंत्रित करने की सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से व्यक्तिगत हो या सामूहिक, पंजीयन हो या अपंजीयन, किसी भी रूप में संगठित बाजार को विनिमय कहा जाता है। तो ये मैंने आपको दोबारा परिभाषा इसलिए बताया कि अगर आप इसको दो तीन बार सुनोगे तो भी आप अच्छे से इसको याद कर लोगे। तो ये तो आज आपका मैंने कुछ इसमें होमवर्क दिया है, इस होमवर्क को आप भी करेंगे। एक बार फिर से ये होमवर्क मैं आपके सामने ला रहा हूँ। स्कंध विनिमय के लक्षण लिखिए, स्कंध विनिमय के कार्य समझाइए और स्कंध विनिमय द्वारा दी जाने वाली सेवाएं बताइए। तो ये बच्चों आज के लिए होमवर्क है और आज इतना ही काफ़ी है।